आज मैं आपको Newton's Law of Motion का second lecture cover करूँगा इस lecture के अंदर मैं आपको lift और elevator पर based theory और questions कराूँगा जैसा कि मैंने Newton's Law of Motion के first lecture के अंदर बताया था कि जो first part होगा वहाँ मैं आपको Newton's के तीनों लोग को explain करूँगा और वहाँ उन पर based अभी questions को second part के अंदर मैं आपको elevator और lift पर based questions और theory कराूँगा और third part के अंदर मैं आपको pulley और block पर based theory और questions कराूँगा अब देको concept of lift or elevator करेंगा और लिफ्ट के concept को सीखने के लिए आपको चार चीज़ाना बहुत जरूरी है पहला नॉर्मल reaction force यानि सामाने प्रितिक्रिया बल दूसरा bait of the body तीसरा net force कुल बल और फॉर्थ है acceleration that is तुरान आपको acceleration पता है net force पता है bait पता है लेकिन आपको normal reaction force मैं आपको explain करता हूँ क्या होता है चिक है normal reaction force इसे बोलते हैं सामाने प्रितिक्रिया बल नॉर्मल reaction force को generally आप R से represent कर देते हैं और कुछ books के अंदर इसको N से भी represent किया हुआ होता है तो आप R से भी represent कर सकते हैं और आप N से भी represent कर सकते हैं अब होता क्या है वो देखो आप यह मेरे पास यह देखो यह मेरे पास एक table है ठीक है यह table है और इस table के उपर एक M mass का body है M mass तो देखो अर्थ की क्या tendency होती है अर्थ की यह tendency होती है कि हर object को यह या हर body को अपने center की तरफ attract करता है जब इस center की तरफ attack करता है तो किसनी किसी force ही तो attract करता होगा वो force gravity force के बराबर होता है यानि गुरुत्य बल के बराबर और gravity force कितना होता है Mg ठीक है और यही gravity force generally उस body के बेट के बराबर भी होता है क्लियर है तो देखो जो एम मास का ब्लॉक है एम मास की जो बॉड़ी है यह object है तो अर्थ क्या करेगा इसको अपने center की तरफ attract करेगा मानों यह center है अर्थ का तो अपने center की तरफ attract करता है तो किसनी किसी force से attract करेगा वो वो फोर्स क्या कहलाएगा gravity force क्या कहलाएगा gravity force से हिंदी में बोलते है गुरुत्यवल और वो गुरुत्यवल कितना होता है mg ठीक है यह मास है इस object क्या body का और जी क्या है acceleration due to gravity ठीक है और यही gravity force किसके बराबर होता है इस body के bait के बराबर यानि bait of the body यानि body का भार that is w ठीक तो यह वाला concept clear होना चाहिए अब देखो अब होता क्या है इसी body यह जो body मास की body और यह जो टेवल की जो surface है यह वाली surface सतह है तो यह सतह है क्या करती है यह सतह है इस gravity force के just opposite direction में एक force लगाती है क्यों लगाती है वो मैं explain करता हूँ लेकिन पहले देखो कि यह जो surface है यह इस gravity force के just opposite direction में एक force लगाती है उसको बोलते हैं normal reaction force और यह normal reaction force इस gravity force के बराबर होती है ठीक है और लगाती कहा है just opposite direction में gravity force center की तरफ लगेगा अर्थ के center की तरफ और normal reaction force उससे just opposite direction में लगेगा पहला तो point यह कि just opposite direction में लगेगा दूसरा दोनों का magnitude same होगा क्यों होगा explain करता हूँ तीसरा जो important है वो यह कि यह जो reaction force होता है वो इसी land के along लगता है जिस land के along gravity force लगता है towards center उसी land के along लगता है या मैं यू बोलू यह उस surface के लंब बत होता है यानि उस surface के क्या होता है perpendicular अब लगता क्यों है वो देखो आप यह मास का block यह मास की body है ठीक है अब हो क्या रहा है बताओ इस पर gravity की gravity force लग रहा है जितने बल से यह इसको अपने center की तरफ attract कर रहा है कहीं न कहीं ऐसा बल जरूर लग रहा है जो इसके just opposite direction में लग रहा होगा तभी तो वह balance हो रहा होगा तभी तो कोई चीज वहीं रखी होगी जितने बल से इसको attract किया जा रहा है उतने ही बल से इसको ऊपर खींचा जाए तो वो जो body है बहीं के बहीं balance रहेगी नहीं रहेगी तो यह इसी के लिए इस table या कुर्सी पर रखी हुई है ठीक है कहीं कहीं इस surface पर एक और force लग रहा होगा just opposite direction में gravity force के जिसे हम क्या बोलते है reaction force तो clear है यह force इसलिए लगता है reaction force यह इस force को balance करने के लिए ठीक है clear बात तो यह हो गया आपका normal reaction force इसमें जो important था यह हमेशा उस surface के लंगवत होता है दूसरा opposite direction में लगता है gravity force के तीसरा दौनों का magnitude same होता है equal value होती है ठीक है यह तो आपका हो गया reaction force अब देखो यहाँ जो सबसे important logic है जो आगे topics के में मैं आपको cover कराऊंगा पहले मैं आपको ए आपको lift के logic explain करने है ठीक है तो देखो lift के अंदर क्या क्या पढ़ना है basic idea मैं आपको देता हूँ यह मान के चलो मेरे पास एक lift है ठीक है अब देखो इस lift के अंदर एक M mask की body है यह रही M mask की body क्या है अगर यह lift A acceleration से उपर की तरफ जा रही हो या तोरण A से नीचे की तरफ आ रही हो तो आप पहले sign convention लेना सीको sign convention कैसे लेंगे तो जिस direction में acceleration होगा ओधर वाली value सब positive होँगी और opposite direction में सब value कैसी होँगी negative यानि इस direction में acceleration होगा तरण होगा उस direction में सभी value कैसी होँगी positive और opposite direction में सब कैसी होँगी उसके negative पहली बात तो ही sign connection आपको आना चाहिए, दूसरा, अब देखो, अगर body a acceleration से move कर रही है, उपर या नीचे, तो body के bait में change आएगा, कैसे आएगा, वो मैं आगे explain करूँगा, लेकिन आपको एक feel दे रहा हूं, पहले आपके mind में एक चीज clear कर रहा हूं, कि अगर जो body का जो normal bait ह है, that is mg, mg इसे मैं बोल रहा हूं, actual bait, क्या बोल रहा हूं इसको मैं, जो बास्तविक, जो body का, इस टाइम मैं हुआ, तो मेरा जो bait है, वो original bait है, actual bait है, ठीक है, यानि, यह जो w बराबर, जो mg है न, यह क्या है, यह कौन सा bait है, this is actual bait, actual bait, इसे हम बोलते है, actual माने, बास्तविक bait, बास्तविक, तबिक बाहर, clear है, यह है, बास्तविक बाहर, एक होता है, apparent bait, apparent bait, apparent bait, जैसे हम बोलते हैं, आभासी बाहर, यह आभासी बाहर, क्या होता है, देखो, जब body, एसलेशन से उपर की तरफ जाएगी या एसलेशन से नीचे की तरफ जाएगी लिफ्ट के अंदर तब बोड़ी को बेट कम या ज़्यादा महसूस होता है यानि अगर नॉर्मल बोड़ी का बेट 50 क्लोग्रेम है तो बोड़ी का बेट 40 भी फील होगा या 55 और 60 भी फील होगा वो जो फील हो रहा है जो नॉर्मल बेट से ज़ादा जो बेट फील हो रहा है उस बेट को हम क्या कहते हैं अपरेंट बेट ठीक है और उसी को हम इंदी में बोलते हैं आवासी बाद तो मैं आपको यह सब कहां explain करूँगा आगे जो lift के concept सिखाऊँगा वहाँ ठीक है तो यह note करो फिर मैं वह explain करता हूँ अब देखो case number one जब lift ए acceleration से उपर की तरफ move कर रही हो ठीक है तो when the lift when the lift accelerated upward upward बाने उपर की तरफ ठीक है तो यह lift है ठीक है और जब यह lift ए acceleration से उपर की तरफ move कर रही हो यह हमें case explain करना है ठीक है तो इस lift के इंदर एक M mass की body है यह देखो यह M mass का एक व्यक्ति खड़ा हुआ है ठीक है यह condition है और इसका mass कितना है M mass है ठीक है तो देखो इसका जो बेट है कहां लगेगा इसके center की तरफ और that is w बरावर mg बात के लिए अर्थ इसको अपने center की तरफ अट्रेक्ट करेगा कितने force से Mg से और इस Amg क्या होगा उसी बेट के बरावर w बरावर mg इसी को balance करने के लिए एक और force लगता है जिसे हम क्या बोलते है normal reaction force clear है बात अब देखो जिस direction में acceleration है उसी direction में क्या होगा total force ठीक है तो acceleration जिस direction होगा उसी direction में force भी होगा और वो force कितना होता है that is ma mass into acceleration यानि दर्बमान into तुरहन अब मैंने आपको अभी सिखाय था science convention के अंदर कि जिस direction में acceleration होगा उसको आप positive लोगे और opposite direction वाले को क्या लोगे आप negative तो देखो उपर की तरफ कौन जा रहा direction force उसको आप ले लो यह positive negative कौन है नीचे वाला बेट minus mg बराबर यह किसके होता है total force के total force कितना है म अब देखो यह आर बराबर कितना आ गया यह positive बन जाएगा उधर जाके तो यह का जागा mg प्लस म यह आपके पास आ गया mg प्लस म अब आप बताओ बास्तम में जो बॉड़ी का बेट था वो कितना था mg तो मैं अगर आपसे बोलू कि जो actual बेट है बॉड़ी का actual बेट यानि actual बेट का मतब वास्तविक भार वो कितना है mg है लेकिन इसी के साथ यहाँ इस condition में क्या हो रहा है एक ma component or add हो रहा है मतब बॉड़ी का जो बेट है original बेट से कुछन को जादा हो रहा होगा तो जो इस जो इसके अंदर इंसान है mg की जो बॉड़ी है अगर यह left के अंदर a solution से उपर की तरफ जा रहा है तो इसको अपने actual बेट से बेट थोड़ा जादा फील होगा उस बेट को ह आया है यह वाला पूरा का पूरा यह क्या है अपरेंट बेट तो मैं बोलूँगा अपरेंट बेट अपरेंट बेट का मतब आवासी वार और आवासी बार को मैं किस से रिप्रिजेंट कर रहा हूँ? W- से और actual weight को किस से रिप्रिजेंट कर रहा हूँ? W से तो देखो इस case के अंदर actual weight वो mg है और जो आवासी बार है वो कितना mg प्लस ma तो बताओ जो apparent weight होगा इस case के अंदर वो क्या होगा? जादा होगा भाई ये सिर्फ mg और mg प्लस ma है तो apparent weight क्या होगा? जादा होगा actual weight से ये बात क्लियर है तो जब lift A acceleration से उपर की तरफ move करती है और जो उसके अंदर body है M mass की body है तब उस case के अंदर जो apparent weight होता है वो जादा feel होता है actual weight से तो यहाँ इस case के अंदर जो body है थोड़ा सा extra weight feel करती है भारीपन मैंसूस करती है ये तो कि condition number one case number one लेकिन यहाँ मैं एक और case explain करता हूँ case second इसी के अंदर अब मैं second case है कि when the lift is unaccelerated यानि unaccelerated तो when the lift is unaccelerated unaccelerated का meaning क्या है unaccelerated का meaning है कि यहाँ जो acceleration है वो क्या है zero अगर acceleration zero है तो मैं ये भी तो बोल सकता हूँ कि velocity भी क्या है zero या ये बोल सकता हूँ velocity क्या है constant ऐसे भी तो बोल सकता हूँ तो lift जो है वो constant velocity के साथ move कर रही है मनताब उसका acceleration क्या है 0 अब देखो अगर इसका acceleration 0 होगा तो मैं अगर acceleration 0 कर दूँ तो formula क्या जाएगा R बराबर mg तो ये क्या जाएगा R बराबर mg अब आप देखो जो बास्तम में जो body का weight है ये जो actual weight है that is W वो किसके बराबर होगा अब वो किसके बराबर होगा apparent weight के that is W तो इस case के अंदर जब body acceleration 0 होती है unaccillation unaccillated होती है तब उस case के अंदर body का जो apparent weight होता है वो किसके बराबर होता है actual weight के clear है तो ये दो case हो गए इनको note करो इसके बाद फिर मैं और explain करता हूँ अब देखो case नम्मर 3 अब lift ए एसलेशन से नीचे की तरफ जा रही है तो मैं बोलूँगा when the lift accelerated downward accelerated downward यानि ये मेरे पास यहां एक lift है ठीक है और ये कहां जा रही है downward जा रही है एसलेशन से और यहां एक मास की बॉड़ी है ठीक है और इसका मास कितना है मैं अब देखो मैं आपको science convention बताया था कि जिस direction में एसलेशन वहां सब वैल्यू पॉजिटिव और उससे दूसरी direction में सब वैल्यू नेगेटिव अब देखो जिस direction में acceleration होगा उसी direction में क्या होगा total force f net that is ma क्लियर है अब देखो यह जो मास की बॉड़ी है अर्थ इसको अपने सेंटर की तरफ अट्रेट करेगी कितने बेट से ग्रेविटी बेट से ग्रेविटी फोर्स से और वह क्या होगा अपवर्ड में नेगेटिव है उसको टोटल फोर्स के बराबर रख दो तो देखो पॉस्टिव कौन है mg यह नॉर्मल एक्शन फोर्स नेगेटिव बराबर टोटल फोर्स में के बराबर पुट कर दो अब आप देखो एक काम करो में इधर की तरफ आ जायगा तो mg बानस ए और क्या बोलता था अपरेंट बेट ठीक है तो यहां जो दिख रहा है आपको mg-ma यह क्या है w- that is अपरेंट बेट तो आप यहां क्या देख रहे हैं अब original बेट में से actual बेट में से कुछ चीज़े घट रही है तो अगर original बेट है actual बेट है तो आपकी बोड़ी 45 या 40 के आसपास बेट फिल करती है हलका महसूस करती है जब लिफ्ट से लिफ्ट के अंदर है और नीचे की तरफ आते हैं तब आपकी बोड़ी हलका महसूस करती है तो मैं आप बोल सकता हूँ कि जो apparent बेट है उसकी value क्या होगी कम होगी actual बेट से तो actual बेट की value क्या होती है ज़ादा तो मैं बोल सकता हूँ और करके w is greater than w जब a solution से downward जाएगी नीचे की तरह तब आपका actual बेट ज़ादा होता है apparent बेट से और a solution से आप ऊपर की तरफ जाओगे तब आपका actual बेट ज्यादा होता स्वारी actual बेट कम होता है apparent weight से मतलब apparent weight की value क्या होती है ज्यादा ठीक है अब देखो यहाँ एक और case है that is case number four यह एक lift है ठीक और इसके अंदर एक m-mass की body है और इसका मास अब देखो यह तो lift है कुछ is string से बंदी ही रहती है एक tar से इस तरीके से tar से बंदी हुई है lift कि अब क्या करा कि इस lift को मानों यह lift downward direction में a solution से move कर रही है ठीक है अब क्या करा इसके tar को cut कर दिया क्या कर दिया इसको cut कर दिया इस तरीके से इसको cut कर दिया कैंची से cut दिया और cut कर दिया तो अब एक किसकी condition बन गई free fall की condition किसकी condition बन गई free fall तार को cut कर देंगे तो ये free fall की condition बन गई यानि किसकी condition बन गई free fall अगर free fall की condition है तो A बराबर किसके हो जाएगा G के ठीक है और A बराबर G के तो downward की condition देखो जहाँ A है वहाँ क्या put कर दो G तो मैं क्या put करूँगा M G minus A की जगह क्या put कर दो G बराबर R M G minus M G क्या हो जाएगा 0 तो ये R बराबर क्या जाएगा 0 मतब इस time जो body है वो बिल्कुल weight नहीं होगा उसके अंदर तो इस case के अंदर जो body feel करती है वो क्या होता है बेट नेस इस case में जब body free fall की condition में होती है जब A बराबर G के होता है मैंने इसको cut कर दिया तो ये condition आ जाती है free fall की condition तो उस case के अंदर जो A होता है वो किसके बराबर उस case के अंदर sorry उस case के अंदर body weightness feel कर दिया, उसके अंदर weight होता ही नहीं, ऐसा feel करती है ठीक है तो ये सारी condition मैंने आपको explain करती है lift पर जितने भी concept है, ठीक है अब आप इनको बहुत अच्छे से note करो फिर मैं आपको question explain करता हूँ अब देखो questions ठीक है, question number one question बोल रहा है कि a lift is moving up with an acceleration equal to 1 by 5 of that due to gravity the apparent weight of a 60 kg man standing in the lift is option A, 48 kg, 60 kg, 72 kg and none of the above यानि एक lift गुरत्वा कशन के कारण 1 by 5 के बराबर तुरण के साथ ऊपर जा रही है तो lift में खड़ेक 60 kg के व्यक्ति का इस पस्ट बजन होगा options आपको given है यानि देखो simple यह बोल रहा है कि आपके पास यह lift है और lift के अंदर एक इंसान है यानि एक human being एक body है ऐसे यह body है ठीक है ठीक और बोल रहा है a acceleration से उपर की तरफ जा रही है of acceleration due to gravity यह है आपको given तो क्या बोल रहा है सवाल के इंदर हम से कि apparent weight बताओ कितना होगा apparent weight यानि आवासी वार जिसने मैं W dash से represent कर रहा था तो उपर हम जब जा रहे थे तो हमारा W dash कितना होता था mg प्लस m a अब देखो a की value कितनी है जी वाई 5 तो mg प्लस mg जी वाई 5 mg की value कितनी है यानि बेट उसका कितना दे रखा है उसका बेट given है आपको 60 kg question के अंदर तो यहाँ value पुट कर दो यानि W dash परावर mg कितना है 60 प्लस ये mg कितना 60 वाई 5 तो देखो cancel 12 times तो 60 और बारे कितना होता है 72 kg यानि उसको जो अपरेंट बेट होगा वो कितना होगा 72 kg उसका actual बेट जो था वो 60 kg था अब उसको जो बेट फील होगा उपर जब ए एस्पिलेशन से जाएगा तो भाई अब यसी बात है अपरेंट बेट इंक्रीज होगा वो कितना होगा 72 kg उसको फील होगा ठीक है अब देखो second सवाल second सवाल है in an elevator moving vertically up with an acceleration G the force exerted on the floor by a passenger of the mass M is option A mg, option B 1 by 2 mg, option C 0 option D 2 mg यानि एक तुरण G के साथ लमवत रूप से बढ़ते हुए elevator में दिरबिमान के यात्री द्वारा फर्स पर लगाया गया बल ठीक है तो हमसे ये बोल रहा है second question कि ये lift है ठीक है इसके अंदर एक body है ठीक है इसका mass M है ठीक है और A acceleration से उपर की तरफ जा रहा है और उसकी जो value दे रखिये हो कितनी दे रखिये है G ठीक है acceleration की value कितनी दे रखिये हो उसने G अब हमसे बोल रहा है सवाल के इंदर उसने final पे हमसे पूछा है कि the force exerted on the floor by a passenger force कितना exert होगा उस passenger के द्वारा उस first पर ठीक है यह हमसे निकल वा रहा है तो देखो जब A acceleration से उपर की तरफ जा रहा है तो इसके first पर इसको bait क्या लगेगा बाहरी feel होगा चुकि उपर की तरफ जा रहा है तो apparent bait इसका increase होगा वो कितना होगा WS MG प्लस MA ठीक है इस body का जो bait है वो कितना हो जाएगा W पर आबर MG actual bait और MA से उपर जा रहा है net force से तो देखो आप A की value कितना रखे उसने G तो यह क्या हो जाएगा MG प्लस M और A की जगा एक पूट कर दो आप G अब आपका क्या हो जाएगा MG प्लस MG क्या हो जाएगा 2M तो उसको फर्स पर कितना force feel होगा 2M ठीक है तो आपका option D is correct ठीक है अब देखो next question इनको note करो फर्म हो explain करता हूँ अब देखो next question question बोल रहा है कि a pendulum bob is suspended inside a lift moving upward with constant velocity if the mass of the bob is 50 gram sorry 50 gram not kilogram 50 gram then its weight inside the compartment is 0 0.1 0.5 newton और 0.05 newton यानि एक pendulum bob निरंतर बेक के साथ उपर की और भढ़ते हुए lift के अंदर निलंबित होता है जए बोल का दर्बेमान 50 gram है तो डिबे के अंदर इसका बजन है तो देखो यानि lift है थर्ड कोश्चन ये lift है और इस lift के अंदर एक bob है और वो bob क्या हो रही है suspend हो रही है इस तरीके से घूम रही है इस तरीके से ठीक है और उसने question के अंदर आपको given दिया है कि उस बॉब का जो मास है वो कितना है 50 g तो मास ओफ बॉब कितना है 50 g और इस अचलीजस से ऊपर की तरफ जा रही है किया ये एस चलिएक रही है न से ऊपर पी तरफ यारी ये तो हमसे बोल रहा है कि आप एक compartment के इंदर कितना बेट फिल करेगी किलियर है तो देखो simple constant velocity के साथ move कर रहा है बहुत important condition उसने दिया कि constant velocity के साथ भी move कर रहा है तो देखो clear है logically कि ऊपर की तरब जा रहा है तो जो इसका apparent rate होगा वो क्या होगा mg प्लस ma लेकिन उसने सवाल में क्या दिया है constant velocity के साथ move कर रहा है तो acceleration क्या हो जाएगा 0 by constant velocity के लिए acceleration 0 तो पूरा system क्या हो गया 0 तो w dash कितना आ जाएगा mg और mass of the bob कितना दे रखा है 50 gram और gram से किसमें convert करोगे क्लो ग्राम में तो क्लोग्राम मतलब 10 to the power minus 3 और g की value आप 10 पूट कर दो बहुत important condition पता है कि हम जल्द बाजी में gram को क्लोग्राम में convert नहीं करते हैं और answer कहीं गलत हो जाता है तो आप ग्रैम से किसमें convert करोगे क्लो ग्राम में अब इसको solve कर दो यह आ जाएगा 50 into 10 to the power minus 2 और जिसको आप solve करोगे तो इसका आएगा यह 0.5 नूटन क्लियर है तो option C is correct क्लियर है अब देखो next question question बोल रहा है बिल्कुल theoretical question है a boy whose mass is 40 kg stand in a lift the force experienced by the boy leg will be maximum while the lift option A is standing stationary option B is moving downward with a velocity of 4 meter per second option C is moving downward with an acceleration of 4 meter per second square तो यह बोल रहा है एक boy lift के अंदर खड़ा हुआ है और उसका mass दे रखा है 40 kg तो बोल रहा है कि जो force maximum ठीक है कब experience होगा lift के अंदर जब lift खड़ी हुई हो नॉर्मली बिल्कुल खड़ी हुए वो move नहीं कर रही है stationary है इस्थिर है option B जब वो downward velocity से move कर रही हो 4 meter per second से तीसरा option जब वो 4 meter per second square acceleration से downward move कर रही हो और जब वो 4 meter per second square acceleration से upward move कर रही हो तो अब देखो उसको weight कब ज़्यादा feel होगा अब यसी बात है उसे तब weight feel होगा जब वो a acceleration से उपर की तरफ move कर रही होगी तो option इसका क्या है D is correct तो 4 meter per second square acceleration जब वो उपर की तरफ जारी होगी तो जब आपका apparent weight क्या होगा ज़्यादा तो option D is correct ठीक है theoretical सवाल था बिलकुल अब देखो next question ये सवाल अच्छा है तो question बोड़ रहा है कि a lift is moving up with an acceleration of 4 meter per second square आपको acceleration दे रखा है सवाल के अंदर 4 meter per second square ठीक है आगे बोल रहा है इफ जी बराबर 10 meter per second square जी की value दे रखी है 10 meter per second square तब weight of the man is आपसे weight निकल वारा है man का option A increase by 25% यानि 25% increase होगा जब भाई A acceleration से 4 meter per second square से वो उपर की तरफ lift move कर रही है तो obviously बात है weight तो increase होगा तो option उसने बोला है increase by 25% option B increase by 40% option C decrease by 20% option D decrease by 40% ये तो clear है last के जो option है C और D वो तो खतम क्योंकि जब A acceleration से उपर की तरफ जाएगा तो उसका weight तो increase होगा तो आपका या तो option पहला correct होगा या option second correct होगा देखो इसको कैसे करेंगे अगर percentage की बात आए तो इस टाइप के सवाल को करने का formula क्या होता है percentage में कितना increasement आएगा तो देखो सवाल करने का ये तरीका होता है इसका एक formula होता है कि apparent weight याने w dash minus actual weight upon actual weight into 100 ये formula होता है इसका ठीक है जब वो increasement की आपसे बात करें तब के लिए concept है अब देखो हमें apparent weight निकालना है तो क्या हो जाएगा apparent weight w dash तो क्या हो जाएगा mg plus ma जब a solution से उपर की तरफ move कर रहा हो ठीक है अब देखो आप m constant m common ले लो sorry अंदर क्या बचा जी प्लस ए तो देखो जी की value उसने कितनी दीए 10 और एक की value कितनी है चार 10 प्लस 4 कितना हो जाएगा 14 तो ये w dash कितना हो जाएगा 14m ठीक है अब देखो w कितना हो जाएगा actual weight वो कितना हो जाएगा आपका mg जी की value कितनी है 10 तो ये कितना हो जाएगा 10m तो आपको actual weight और apparent weight मिल गए अगर एसलेशन से उपर की तरफ move कर रहा है तो तो आप रख दो यहां value के अंदर w dash कितना हो जाएगा 40m minus actual weight कितना है 10m upon 10m into 100 क्लियर है अब देखो 14 में से 10 के तो कितना मचा 4m upon 10m into 100 तो देखो m से m cancel 10 से यह 10 times cancel तो कितना जाएगा 40% यानि यह 40% से इसका weight increase होगा क्लियर है बस आपके यह formula याद रखना है increase meant के लिए कि जो actual weight sorry apparent weight minus actual weight upon actual weight into 100% जब percentage की बात करें वो आपसे तो आपका अंसार कितना होगा कि वो 40% से उसका weight increase करेगा यह note करो फर मैं आगे explain करता हूं अब देखो next question a man mass 50 kg is in a elevator or lift with it with is moving up with acceleration 0.49 meter per second square यानि acceleration दे रखा उसको 0.49 9-9 meter per second square और मास दे रखा है उस मैं का 50 kg और यह lift के अंदर है और यह acceleration से lift कहां जा रही है ऊपर की तरफ clear है तो हमसे बोल रहा है find the normal reaction exerted by the man on the floor of the elevator elevator के floor पर वो जो normal reaction force लगेगा man के द्वारा वो हमें बताना है तो option a 214.5 newton, option b 314.5 newton, option c 414.5 newton और option d 514.5 newton तो उपर की तरफ जा रहा है तो हमें normal reaction निकालना है तो r बराबर क्या हो जाएगा mg प्लस m a तो को m कितना दे रखा है उसने 50 kg और g की value 9.8 ले लो आप प्लस m कितना है आपका 50 a कितना है 0.49 जब आप इसको solve करोगे तो यह आएगा करीब 514 514.5 newton तो इसका simple सा है normal reaction पूछा आप से जब solve करोगे तो इसकी value आएगी 514.5 newton ठीक है अब मैं आपको जो next सवाल दे रहा हूँ है बहुत ही amazing सवाल है और आपको करके बताना है और आप comment में आप मुझे इसका answer बताओगे ठीक है और next video के इंदर इसका जो next part आएगा part number 3 वहां मैं इसको explain करूंगा ठीक है तो question बहुत अच्छा है तो question बोल रहा है a man is standing on a weighing machine placed in a lift ठीक है when stationary his bait is recorded as 40 kilogram if the lift is accelerated upward with an acceleration of 2 meter per second square then the bait recorded in the machine will be option a 48 kilogram, option b 32 kilogram, option c 64 kilogram, option d 80 kilogram पहले तो आप यहाँ एक चीज़ देखो, questions तो करना है यह आपको लेकिन आप यहाँ चीज़ देखो एक word आया weighing machine, weighing machine का मतलब क्या होता है weighing machine देखो यह lift है और lift के अंदर ए weighing machine है और इस weighing machine पर कोई M mask का body या man खड़ा है, ठीक है weighing machine का काम होता है bait को measure करना, पर बास्तम में वो bait को measure नहीं करता weighing machine का काम होता है आपका reaction force को measure करना, ठीक है यानि यह पता है क्या बताता है कि apparent bait कितना बढ़ा है और कितना कम हुआ है उस bait को यह measure करता है, यह वाला, यह जो weighing machine है, यह क्या करती है apparent weight को calculate करके बताती है कि कितना bait बढ़ा है और कितना कम हुआ है ठीक है, तो यह weighing machine होती है, simple अब आपको इस सवाल को मुझे comment में बताना है और next video के अंदर मैं इसका solution लेके हूँगा, ठीक अब आपको next part के अंदर में block और pulli पर based theory और questions कराऊँगा, अगर आप channel पर नए है, तो channel को subscribe करना न भूलें और bell icon को जूरू पैस करें, ताकि मेरी हर वीडियोज की notification आपके कर दो अंदरम neंदर आपके और यूम की आपके आपकिर